ओके, तो अब एक नया चैप्टर बना लेते हैं, हमारा चैप्टर नंबर 27, ठीक है, और 27 अंडरस्कोर Python, और इसमें मैं आपको बताता हूँ classes और objects के बारे में, ठीक है, क्योंकि हमने थॉरो नहीं किया है प्रॉपर, हमने जस्ट अपने प्रोग्राम्स में यूज़ किया है, लेकिन इसकी प्रॉपर ओरिएंटेशन कैसे होती है और इसके बेसिकली मेथड्स क्या होते हैं, इसके ब्लूप्रिंट क्या होते हैं बोलना चाहिए, वो क्या होता है उस पर समझते हैं। तो मैं यहाँ बनाता हूँ Python classes और objects, ठीक है, डॉट पाई। देखो Python classes object की अगर बात करें तो आपको तो ये पता है कि Python ऑब्जेक्ट मतलब Python एक तरह की object-oriented programming language है, ठीक है, जिसे हम ऊप्स कहते हैं, ठीक है, ये तो हम सबको पता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि Python में ऑलमोस्ट एवरीथिंग एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है। Python किसी भी चीज़ को, जैसे मैंने इंडेंटेशन की बात करी, मैंने स्पेसेस की बात करी, आप देखो सब, सबको वो काउंट करता है, मतलब हर चीज़ को आप कुछ भी लिखोगे Python में वो एज अ ऑब्जेक्ट उसको ट्रीट करेगा, ठीक है, उसको एक अलग से प्रॉपर्टी दे देगा या फिर उसको बोल देगा कि ये एक मेथड है या किसी ने इंटेंशनली लिखा हुआ है। मतलब ये हो गया कि Python हर चीज़ को, कुछ भी आप लिखो उसको एज अ ऑब्जेक्ट ट्रीट करता है, ठीक है। <clears throat> हाँ, इसमें एक चीज़ होती है जिसके मैंने बात करी अभी, classes. <clears throat> Python एक <coughs> सॉरी Python एक ऑब्जेक्ट programming language है, ओके है, लेकिन ये अपने क्लास को कैसे ट्रीट करता है? ये एक्चुअली क्लास को एक ऑब्जेक्ट कंस्ट्रक्टर के रूप में ट्रीट करता है, समझ लो एक ब्लूप्रिंट के रूप में ट्रीट करता है। मतलब अगर आप Python को कोई क्लास से डिनोट करते हो, मत-, उसका मतलब ये समझता है कि इसके अंदर इसने कुछ ना कुछ लिखा होगा, कोई ना कोई ऑब्जेक्ट पास किया होगा, कोई ना कोई वेरिएबल पास किया होगा, इस क्लास का एक पर्टिकुलर Function होगा, कुछ इस तरीके से इसको ट्रीट करता है, ठीक है। तो ये तो थ्योरी पार्ट हो गया, मैं आपको प्रैक्टिकली समझाता हूँ कि मैं, अ, अभी आपसे मैंने जो जो चीज़ें बताई, तो मैं एक कमेंट लिखता हूँ यहाँ पे और यहाँ पे लिख देता हूँ कि क्रिएट अ क्लास, ठीक है। अब देखो मैं एक काम करूँगा, मैं एक माई क्लास नाम का एक क्लास बनाऊँगा, ठीक है, ओके, और उसके अंदर एक प्रॉपर्टी दे देंगे एक्स और उसको हम कर देंगे कोई एक वैल्यू। तो देखो सबसे पहले जैसे आपने डिफाइन स्टेटमेंट देखा था ना कोई भी Function को डिफाइन करने के लिए, वैसे ही क्लास को बनाने के लिए इसमें हम लिखते हैं क्लास, ठीक है, क्लास लिखते हैं। अब क्लास के आगे आप उस वेरिएबल का नाम दे दो, आपको कौन सा नाम देना है क्लास को, जैसे मैं देना चाहता हूँ माई क्लास, ठीक, आप यहाँ कुछ भी कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं।
बस एक मिलता जुलता नाम देना ताकि आप अपने क्लास को रिप्रेजेंट कर सको, आपको याद रहे। पता चल रहा है आपने एक क्लास बनाई कार और आप उसके अंदर दे रहे हो एप्पल, केला, बनाना, इस टाइप से कुछ दे रहे हो, तो वैसे मत करना, एक रिलेटेड नाम से कुछ क्लास बनाना, ये एक बेस्ट प्रैक्टिस होती है, ठीक है। उसके बाद मैं कोलन दे दिया, मतलब मैं इसके अंदर अपनी एक कंडीशन डाल देता हूँ। क्या कंडीशन डाल दूँ, एक एक्स ले लेता हूँ वेरिएबल और उसकी वैल्यू कर देता हूँ फाइव, ठीक है। मतलब मैंने क्या किया, एक क्लास बनाया माई क्लास नाम से, उसमें मैंने एक्स की वैल्यू कर दी फाइव। अब मैं क्या करूँगा, इंडेंटेशन से बाहर आता हूँ। अब ये जो क्लास है, इस क्लास को मैं प्रिंट कर देता हूँ, ठीक है। माई क्लास ये आ गया, मैं माई क्लास को प्रिंट कर देता हूँ। अब मैं अगर माई क्लास को प्रिंट करूँगा तो मेरे पास क्या आएगा ऑप्शन, मेरे पास क्या x की वैल्यू इज इक्वल टू फाइव आएगी? नहीं, ये मुझको बताएगा कि ये आपका मेन प्रोग्राम है। देखो इसको रन करते हैं। हम्म, मैं एक बार और एग्जीक्यूट करता हूँ इसको, Python इंटरप्रेटर, ओके। रुको, यहाँ पे एक काम करते हैं, इसको वापस एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है। आ, हम्म, ये देखो क्या आया, class is equal to main my class. Main ये जो लिखा हुआ है ना मेन, इसका क्या मतलब हुआ? मेन का बेसिकली ये मतलब होता है कि कोई भी क्लास के जो मेन कोड हैं आप समझो वो यहाँ पर लिखे हुए हैं, ठीक है। मैं आगे आपको बनाता जाऊँगा इसके बारे में तो आपको पूरी चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। एक इंट होता है सेम, है ना, मैं आपको रुको क्लियर कर रहा हूँ इसको कि ये हो क्या रहा है। <clears throat> इससे बाहर आते हैं यहाँ पे और मैं आपको बताता हूँ objects के बारे में। यहाँ लिखता हूँ Create ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब क्या करूँगा कि मैं एक क्लास को, मतलब जो मैंने माई क्लास नाम दिया है उसको यूज़ करूँगा एक ऑब्जेक्ट बनाने के लिए, ठीक है। कैसे यूज़ करूँगा, मैं एक फिर से एक क्लास ले लेते हैं, सेम क्लास ले लेते हैं, ठीक। क्लास माई क्लास एक नया बना लेते हैं सेम, और इसमें कंडीशन देते हैं कि x की वैल्यू कितनी हो गई फाइव, जो हमने पहले दिया हुआ था। अब प्रिंट करने से पहले मैं इंडेंटेशन से बाहर आता हूँ और इसको बोलता हूँ एक पी वन ले लेता हूँ एक, ठीक है। और उसके अंदर मैं क्या करता हूँ, क्लास को सेव करवा देता हूँ। मतलब मैंने क्या किया, एक ऑब्जेक्ट बनाया पी वन नाम से, ठीक है। अब मैं माई क्लास इसको Function दे दिया मैंने, बस अब क्या करूँगा, पी वन को एग्जीक्यूट करूँगा, ठीक। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, प्रिंट, क्या मैं यहाँ पी वन लिख दूँ तो ये एग्जीक्यूट हो जाएगा। पी वन की वैल्यू कितनी आएगी, five, x is equal to five. लेकिन हमने देखा था कि जब हमने सीधे माई क्लास को प्रिंट किया था हमारे पास एक मेन वेरिएबल आ गया था, ठीक है। अब क्या मैं इसको ऑब्जेक्ट में सेव करके अगर प्रिंट करूं तो क्या ये आएगा या x की वैल्यू फाइव आएगी? देखो इसमें हो क्या रहा है, हमने एक क्लास बनाई, मतलब एक ग्रुप बनाया आप समझो, उसके अंदर हमने एक ऑब्जेक्ट दिया है। क्लास के अंदर हमने x is equal to five pass किया, ठीक है, ये हमारा मेन क्लास है। इसके अंदर हमने एक ऑब्जेक्ट पास किया। अब ऑब्जेक्ट में मुझको ऑब्जेक्ट की वैल्यू इसके आगे डिफाइन करनी पड़ेगी, क्योंकि हो सकता है यहाँ पे मल्टीपल वैल्यू हो। देखो जैसे मैंने डॉट लगाया यहाँ पे x बाय डिफ़ॉल्ट आ गया, क्यों? क्योंकि उस, उस वेरिएबल के अंदर, उस ऑब्जेक्ट के अंदर ऑलरेडी x पास है। अब मैं इसको रन करता हूँ तो मेरे पास आंसर आएगा फाइव। ये आया आंसर। देखो स्टार्टिंग में थोड़ा सा आपको कॉम्प्लिकेशन लगेगा इसमें, ठीक है, क्योंकि Python classes और ऑब्जेक्ट आप समझ लो Python का कोर होता है, ठीक। तो आप जैसे मैंने पहले बताया कई कई चीज़ों को आपको स्टार्टिंग में रटना पड़ेगा क्योंकि ये सिंटैक्स है। आप सिंटैक्स से कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकते, ठीक है। आप सिंटैक्स पे ये नहीं कर सकते कि मैं एक नया Function बना लूँ, नया वेरिएबल बना लूँ, वहाँ पे सिंटैक्स को ही चेंज कर दूँ, आप वो कर ही नहीं सकते इसमें। तो सिंपल तरीका ये है कि ये जो सिंटैक्स आप फॉलो कर रहे हो क्लास बनाने का, आप इसको चुपचाप फॉलो करो जैसे कि आपने Function पे फॉलो किया था। लेकिन देखो Function को जब हमने स्टार्टिंग में फॉलो किया तो पूरी चीज़ें समझ में आई आगे। वैसे ही आप अभी क्लास के Function को फॉलो करोगे, ऑब्जेक्ट को फॉलो करोगे तो आपको पूरी चीज़ें आसानी से क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। ये दो चीज़ें आप समझ गए, क्लास और उसके अंदर जब हमने ऑब्जेक्ट बनाया, ठीक। अब क्या होता है कि क्लास और ऑब्जेक्ट का जो मैंने फॉर्म बताया ये सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म है, ठीक है। लेकिन रियल लाइफ एप्लीकेशन में ये फॉर्म यूज़ नहीं होता है। ये जो मैंने लिखा ये रियल लाइफ किसी भी एप्लीकेशन में आपको यूज़ नहीं होगा। यहाँ पे हम या तो इस मेन का यूज़ करते हैं या फिर हम इनिशियल Function का यूज़ करते हैं, जो मैं आपको अब बताने वाला हूँ, ठीक है। देखो यहाँ से थोड़ा ध्यान देना, मैं लिखने वाला हूँ एक सिंटैक्स द, ठीक, फिर ये, फिर I N T, उसके बाद function F U N C T I O N. ये एक फॉर्मेट है, इस फॉर्मेट को आप रट्टा कर लो, लिखने के तरीके को रट्टा कर लो, इसको ऐसे ही लिखा जाता है। ज़्यादा से ज़्यादा ये यहाँ पे केवल कैपिटल टी होता है, बस लिखा ऐसे ही जाता है इसको, ठीक है। अब इसका मतलब इसका मतलब इसका मतलब ये है कि ये जो चीज़ होती है ना, ये एक तरीके का बिल्ट इन है क्लासेस के लिए, ठीक है। मतलब ये जो क्लासेस है आप इस तरीके से भी लिख सकते हो और इस तरीके से भी लिख सकते हो, लेकिन क्लासेस को प्रॉपर समझने के लिए आपको ये जो Function होता है ना बिल्ट इन I N T, इस Function को आपको समझना ज़रूरी होता है। ओके, एक मैंने एक स्पेलिंग छोड़ दी। ओके, इस Function को आपको समझना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। एक बार में क्लास आप नहीं समझ सकते, पहले इसको समझते हैं फिर आगे की चीज़ें समझेंगे, ठीक है। जितनी भी क्लासेस होती हैं उन सब का एक Function होता है और उस Function को ही हम द init function कहते हैं, ठीक है। क्योंकि ये Function हमेशा एग्जीक्यूट होगा जब भी आप किसी क्लास को कॉल करोगे या जब भी कोई क्लास इनिशिएट होती है, तब ये जो इनिशिएट Function है ये हमेशा एग्जीक्यूट होगा, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। इसी के अंदर आप अपनी वैल्यू असाइन करोगे, ठीक है। इसी के अंदर आप कोई वेरिएबल, कोई प्रॉपर्टी, कोई ऑब्जेक्ट, सब कुछ इसी के अंदर डिफाइन करोगे, ठीक। अब इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। हम नेम और एज के हिसाब से एग्जाम्पल लेते हैं कि हमको किसी का नेम और एज एक क्लास के ज़रिए प्रिंट करना है तो हम कैसे करेंगे। सबसे पहले आप क्या करो, एक क्लास बना लो, ओके। अब क्लास बना लो, आप पर्सन नाम से बना लो, चलो ठीक है। और सेम फॉर्मेट, कंडीशन देनी है, इंडेंटेशन पे आ जाओ। अब यहाँ पे क्या करो, एक Function डिफाइन करो। मैंने बोला ना क्लास के अंदर Function डिफाइन कर सकते हैं, तो Function डिफाइन करने के लिए हम क्या करते हैं, डी ई एफ, है ना, डी ई एफ। उसके बाद दो बार आप लिखोगे ऐसे, तो देखो यहाँ आई लिखोगे तो ऑलरेडी आपके पास यहाँ पे I N T ये आ गया, ठीक। आप इसको दबाओ और ये देखो सेल्फ, ये सब कितनी सही चीज़ें आ गई, सेल्फ है ना, अंदर में ये भी आ गया। आप क्या करो, यहाँ से इसको हटा दो। अभी हमको इस पर डबल कंडीशन देनी है बट रुकना है, तो ये यहाँ से वापस इसको बैक करो, ओके। इसको भी पास करो, इसको हटा दो। आप जाओ सेल्फ पे और सेल्फ में कॉमा देके हमको दो वेरिएबल पास करने हैं इसमें, एक हमको करना है नेम और दूसरा हमको करना है एज, ओके। फिर आप आ जाओ नीचे, एंटर, इंडेंटेशन के साथ। अब यहाँ पे एक प्रॉपर्टी लगाओ सेल्फ, ठीक है। सेल्फ आपको लगाना ही पड़ेगा बिकॉज सेल्फ के अंदर हमने पास किया हुआ है पैरामीटर, ठीक है। सेल्फ, ये सेल्फ किसको रिप्रेजेंट करता है, क्लासेस को। डॉट, अब यहाँ पे आप ले लो नेम डॉट नेम, ठीक। नेम के अंदर मैंने बोल दिया नेम, ओके। फिर यहाँ मैं एंटर करता हूँ, फिर लिखता हूँ self dot age is equal to age, ठीक, अब इंडेंटेशन से बाहर आ जाओ। अब यहाँ पे फिर से एक पी वन ले लो, ओके, और उस पी वन के साथ में आप यहाँ पे उसकी वैल्यू पास करो, किसके अंदर, क्लास के अंदर, P E R person, okay. अब पर्सन के अंदर हमको एक वैल्यू पास करनी है, तो हम क्या करेंगे, पहली वैल्यू मैं पास करता हूँ नाम, नेम दिया हुआ है तो मैं लिख देता हूँ Sharad, ठीक। उसके बाद फिर कॉमा, अब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एज, तो मैं लिख देता हूँ मान लो थर्टी सिक्स, ठीक है। अब नीचे आ जाओ आप। अब आप क्या करोगे, आपने क्लास बना ली, क्लास में एक Function डिफाइन किया। जैसे मैंने बताया कि जब आप क्लास एग्जीक्यूट करोगे तो Function ऑटोमेटिक एग्जीक्यूट होता है, जो उसका इनिशियल Function है, ठीक है। तो हमने एक सेल्फ नेम लिया, उसके अंदर हमने नेम वेरिएबल पास कर दिया, सेल्फ एज लिया, उसके अंदर हमने एज पास कर दिया, उन सबको हमने सेव करवा दिया classes के अंदर पे। अब मैं क्या कर रहा हूँ, एक्सटर्नली एक पी वन बनाया, उसमें मैं उस classes में दो वेरिएबल पास कर रहा हूँ, एक है Sharad और एक होता है एज, ठीक है। अब मैं दोनों को प्रिंट करा देता हूँ। प्रिंट कराने के लिए प्रिंट, अब पहला वाला प्रिंट कराते हैं पहले पी वन। पी वन के अंदर पहला कौन सा वेरिएबल हमने बनाया था, नेम, ओके। उसके बाद फिर दूसरा प्रिंट करवा देते हैं पी वन, उसके अंदर हमने एज पास कराया था। बस सिंपल सा आपका ये इनिशियल Function बन गया। अब मैं इसको एग्जीक्यूट करूंगा तो यहाँ पे मेरा नाम लिख के आएगा, यहाँ पे आएगा एज। देखो, ठीक है, आपको ऐसा लग रहा होगा कि यार हम इसको पहले हमने जो जो किया उसमें कितनी ईजिली किया, इसमें इतना घुस रहे हैं, इतना करने की क्या ज़रूरत है। लेकिन मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि ये कोर है, ये कोर Python है, इस चीज़ का याद रखना आप, है ना। जब आप बड़े-बड़े प्रोग्राम करोगे, कोई रियल लाइफ के एग्जांपल्स लोगे या कोई प्रोग्राम बनाओगे ना, तब आपको वहाँ पे इस classes का एक्चुअल इम्पोर्टेंस समझ में आएगा, ठीक है। तो कोई बात नहीं, अगर आपको अभी थोड़ा सा कन्फ्यूजन लग रहा होगा, नहीं समझ में आ रहा होगा, कोई बात नहीं, थोड़ा इस टाइम को थोड़ा सा टाइम दीजिए तो ऑटोमेटिकली आपको समझ में आ जाएगा। हाँ, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ये जो इनिशियल Function है, ये वाला Function, ठीक है, ये ऑटोमेटिकली हर बार कॉल होता है जब भी आप किसी क्लास को यूज़ करोगे, ठीक है। जब भी आप किसी क्लास को यूज़ करोगे किसी नए ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए, तब ये इनिशियल Function ऑटोमेटिकली कॉल होगा, इस चीज़ का ध्यान रखना आप, ठीक। अब मैं आता हूँ नीचे, यहाँ पे अब हम देखते हैं ऑब्जेक्ट मेथड।
ठीक है, देखो objects मेथड मतलब ये हो गया, ऑब्जेक्ट तो मैंने देख लिया कि Python हर चीज़ को एज अ ऑब्जेक्ट लेता है, लेकिन इसकी भी एक मेथड होती है, मतलब मैथ ऑब्जेक्ट के अंदर भी एक ऑब्जेक्ट की मेथड होती है। ठीक है, जो मेथड हम ऑब्जेक्ट में यूज़ करते हैं वो बेसिकली फंक्शंस यूज़ करते हैं जो कि ऑब्जेक्ट को बिलोंग करता है। थोड़ा सा कंफ्यूजन लग रहा होगा तो मैं आपको इसको फिर से लाइव दिखा देता हूँ। ठीक, हम एक क्लास बना लेते हैं, क्लास बना लेता हूँ मैं फिर से एक पर्सन नाम की, ठीक, और उस पर कंडीशन दे देता हूँ और एक Function डिफाइन करता हूँ। सेम कौन सा करूँगा, सेम वही I N I T, ये देखो हो गया। अब मैं इसको, ये इसको तो पूरा हटा देता हूँ पहले, ठीक। अब मैं आता हूँ सेल्फ में, अब यहाँ पे फिर मैं एक नेम पास करता हूँ, यहाँ एज पास करता हूँ, ठीक। अब यहाँ पे मैं सेमीकोलन देके कंडीशन, इंडेंटेशन और सेल्फ में जाता हूँ, और सेल्फ में जाके पहले क्या दूंगा, एक नेम दे देता हूँ, उसको नेम में सेव करवा देता हूँ। देखो पहले वाला जब हमने किया थोड़ा सा टफ लगा, देखो देखो सेकंड आप देखो ऑटोमेटिक आपके लिप्स में आता जाएगा कि हाँ मुझको ये करना है, मुझको ये करना है, ठीक है। फिर सेल्फ ले लो, फिर यहाँ पे क्या ले लो, एज ले लो, उसको क्या करो, यहाँ पे क्या लिखना है, एज लिखना है, है ना। अब आ जाओ, अब आप इंडेंटेशन से एक बैक लो, ठीक है, जो कि हमको डिफाइन के नीचे एक और Function डिफाइन करना है। अब मैं फिर से एक डिफाइन करता हूँ डी ई एफ। अब यहाँ पे मैं करता हूँ एक my F U N C, my F U my function, में मैंने शॉर्ट लिख दिया एक। अब इसके अंदर मैं सेल्फ को डिफाइन करता हूँ, ठीक है, ताकि मैं एक्चुअल में कॉन्कैटिनेशन का यूज़ कर सकूँ। तो मैं यहाँ पे सेल्फ जो मैंने ऊपर दिया हुआ है, ओके। अब यहाँ पे कंडीशन देता हूँ, कंडीशन देता हूँ, यहाँ पे आ जाओ। अब यहाँ पे मैं कर देता हूँ प्रिंट, किसको, एक स्ट्रिंग मुझको इसमें पास करना है जो कि मेरा नेम एज को शो करेगा साथ साथ। तो मतलब मैं एक साथ दो Function को कॉल करूँगा एक क्लास के अंदर, ठीक है। प्रिंट, अब यहाँ पे मैं कर देता हूँ एक स्ट्रिंग पास कर लेते हैं, यहाँ लिख देते हैं हेलो हेलो एवरीवन, है ना, और यहाँ एक कॉमा लगा देता हूँ, my name is, यहाँ स्पेस दे देते हैं और उसके आगे अपन नेम और एज जो है वो प्रिंट कर देंगे। अब कॉन्कैटिनेशन का यूज़ करना है तो मैं यहाँ प्लस दबाऊंगा और उसके बाद मैं यहाँ पे नाम देना चाहता हूँ, मान लो नाम देना चाहता हूँ मान लो, तो मैं क्या करूँगा, सेल्फ, सेल्फ और उसकी वैल्यू पास करा दूंगा नेम, क्योंकि इस वेरिएबल के अंदर क्या है, हमारा नेम सेव हुआ है, ठीक है, हम इस पे नेम सेव करेंगे एक्सटर्नली। अब आ जाओ फिर आप नीचे, ठीक, अब सबसे बाहर आ जाओ क्योंकि हमको प्रिंट करना है, तो हम क्लास के नीचे आएंगे अपने इंडेंटेशन को लेके। Function तो हमने बना लिया। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक वेरिएबल लेता हूँ पी वन, इस पर सेव करवा देता हूँ सबको, पर्सन। ओके, मैंने क्लास ले ली। क्लास के अंदर मैं जो दो फंक्शंस लिया हूँ इस पे मैं सेव करवाता हूँ। क्या सेव कराऊँ, objects पे एक पे करा देता हूँ शरद, ये मेरा नाम हो जाएगा, और दूसरा मुझे एज करानी है तो मैं एक एज करा देता हूँ। ओके, अब दूसरा ले लो आप, दूसरा कौन सा, एक हमने Function डिफाइन कर दिया जिसमें हमने नेम और एज पास कर दी। दूसरा हमको Function लेना है पी वन से ही, ठीक है, उसी पे सेव करवाते हैं। और फिर से इसमें classes तो ठीक है हमने नेम एज लिया, लेकिन हमने एक नया Function बनाया था उसमें, ठीक है, क्योंकि देखो स्टार्टिंग में ये जो क्लास हमने बनाई थी, इस क्लास पे हमने बाय डिफ़ॉल्ट जो बिल्ट इन होता है इसका, हमने बिल्ट इन ऑब्जेक्ट Function पे वर्किंग कर ली, ठीक है। लेकिन क्या हो गया, मैंने बाद में एक नया Function डिफाइन किया, वो मेरी क्लास को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, इस चीज़ का आप ध्यान रखना, ठीक है। तो मैं यहाँ पे पर्सन नहीं लूँगा, मैं क्लास नहीं लूँगा, मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सीधे इक्वल टू हटा के डॉट लिखूँगा, ठीक, क्योंकि रीज़न ये है कि P1 तो मैंने बना लिया, मतलब P1 के अंदर शरद और 36, इसके अंदर P1 डॉट मैं यहाँ कर देता हूँ माई Function को पास, ठीक। अब इसमें क्या हुआ, इसमें ये हुआ, माई Function में क्या दिया हुआ था, hello everyone my name is space, उसके बाद सेल्फ नेम, सेल्फ नेम में तो शरद ऑटोमेटिक आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद जो पी वन माई Function बचा, ये एज इट इज प्रिंट हो गया। एज कहाँ गई, एज हुई क्या प्रिंट? नहीं, एज प्रिंट नहीं हुई, क्योंकि हमने एज का कोई इनिशियलाइजेशन नहीं किया है। तो सिंपल क्या होगा, अभी प्रिंट पी वन पे ये सेव हो गया और पी वन पे हमने माई Function सेव कर दिया। अब देखो इसमें क्या होगा, hello my everyone my name is Sharad, simple यही प्रिंट होगा। ये देखो एज प्रिंट नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ से एक वैल्यू उठा के यहाँ पे सेव करी और सीधे इस वेरिएबल को हमने कॉल कर लिया है, ठीक है। तो इस पे कंफ्यूज मत होना। सेल्फ पैरामीटर जो होता है ना, ये जो हमने यूज़ किया सेल्फ पैरामीटर है ना, सेल्फ पैरामीटर, ठीक है, मैं इसके बारे में थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ क्योंकि एक साथ क्लियर करना सबको पॉसिबल नहीं होता, step by step. Self parameter क्या होता है, ये एक तरह का एक रेफरेंस होता है करंट क्लास को डिफाइन करने के लिए। मतलब जैसे कि मैंने मान लो यहाँ पे शरद लिखा, तो अगर मैं यहाँ लिखता हूँ शरद डॉट या शरद कॉमा सेल्फ हैंड, मतलब ये जो हैंड है ये सेल्फ का है, किसका है, शरद का है, ठीक है। कुछ इस तरीके से आप समझो, जैसे कि यहाँ पे सेल्फ नेम एज लिखा हुआ है, मतलब ये जो पर्सन क्लास बनी हुई है इस पर्सन का ये नेम और एज है, तो सेल्फ जो क्या करेगा वो करंट पैरामीटर, करंट इंस्टेंट, किसी क्लास की करंट इंस्टेंस को डिफाइन करता है, ठीक है। और ये किसी भी वेरिएबल को जो कि क्लास को बिलोंग करता है उसको एक्सेस करने के काम आएगा, क्योंकि आप इसमें पहला, दूसरा, उसके बाद फिर वहाँ पर उस वेरिएबल को डिनोट कर दे रहे हो यहाँ पे, ठीक है। तो इसलिए काम आता है सेल्फ। तो बाय डिफॉल्ट सेल्फ पैरामीटर हमेशा रहेगा, ठीक है। ऐसा ज़रूरी नहीं है, एक चीज़ और, एक चीज़ और, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ये सेल्फ पैरामीटर कोई पर्टिकुलरली कोई ऑब्जेक्ट है या कोई नेम है, आप इसको चेंज कर सकते हो, ठीक है, आप इसको चेंज कर सकते हो। देखो मैं चेंज करके दिखाता हूँ, मतलब आप ऐसा मत समझना कि ये जो सेल्फ पैरामीटर है, ये सेल्फ पैरामीटर को आप यहाँ पे कुछ चेंज नहीं कर सकते। मैं यहाँ पे शरद भी दे सकता हूँ, वो भी उसी पैरामीटर के जैसे काम करेगा, लेकिन जो सिंटेक्स होता है वो सेम होना चाहिए, ठीक है। इसका एक एग्जाम्पल दिखाता हूँ आपको मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। मतलब ऐसा नहीं है कि ये कोई बिल्ट इन Function है, भले ये जैसे ही हमने इनिशियल को यहाँ पे पुटअप किया ऑलरेडी ये आ गया, तो भले ये बिल्ट इन Function दिखा रहा है बट ये बिल्ट इन Function नहीं है, आप इसको चेंज कर सकते हो, ठीक है। मैं इसको दिखाता हूँ, रुको पहले यहाँ लिख देता हूँ द सेल्फ पैरामीटर, ओके. अब देखो जैसे मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं यहाँ पे कर देता हूँ सेल्फ की जगह पे कोई शरद ऑब्जेक्ट कर देता हूँ, ठीक है, ऐसे कर दूंगा। तो मैं फिर से एक एग्जांपल ले लेता हूँ, फिर से पहले मैं एक क्लास बना लेता हूँ। अब देखो मैं बार बार ना एक ही चीज़ कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए। मैं बार बार इसको उठा के कॉपी पेस्ट नहीं कर रहा हूँ, मैं पूरा लिखूंगा ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए और आप बताते रहो कि हाँ आगे क्या होने वाला है। मैं पर्सन नाम से एक क्लास बनाया, ठीक है। फिर मैं क्या करूँगा, फिर मैं डिफाइन करूँगा। किसको डिफाइन करूँगा, I N I T, ये देखो आ गया, ठीक है। ये देखो सेल्फ बाय डिफॉल्ट आया इसमें, ठीक। अब मैं यहाँ से सेल्फ नहीं लूँगा, मैंने बोला मैं सेल्फ हटा दूंगा, मैं यहाँ लिख देता हूँ शरद ऑब्जेक्ट, ऐसे कर दूँ, ठीक। अब देखो ये ले लिया, मतलब अब ये उसको एज अ पैरामीटर ट्रीट करेगा। देखो देखो आ गया parameter Sharad object self person, ठीक है। ये उसको एज अ पैरामीटर ट्रीट कर रहा है। तो जो पहला वाला जो भी ऑब्जेक्ट उसको मिलता है Function के अंदर, उसको वो शरद ऑब्जेक्ट मतलब पर्सन का सेल्फ लेके चलता है, ये जो दिया हुआ है मतलब क्लास का सेल्फ लेके चलेगा। इस चीज़ का ध्यान रखना। आप यहाँ कुछ भी पास करा दो, एक्स वाई जेड पास कराओगे तो वो भी ले लेगा।
अब मैं आगे दोनों वेरिएबल दे देता हूँ, क्या क्या दे दूँ, नेम और दूसरा क्या मैंने दे दिया, एज। ओके, अब यहाँ नीचे कंडीशन दे दो, कंडीशन पे मैं क्या दूंगा, अब यहाँ सेल्फ नहीं दूंगा, यहाँ क्या दूंगा, Sharad object dot name is equal to name, ठीक। फिर नीचे आ जाओ, फिर यहाँ दे दो Sharad object dot age is equal to age. Okay, अब फिर नीचे आ जाओ, इंडेंटेशन से हट जाओ, फिर वही Function डिफाइन करो एक नया वाला, ठीक। इसको भी माई Function कर दो, F U N C. Okay, और इसके अंदर अब हम सेल्फ नहीं देंगे, इसके अंदर हम शरद ऑब्जेक्ट भी नहीं देंगे, इसके अंदर हम ए बी सी दे देते हैं, ठीक है। कंडीशन आपको क्लियर हो जाएगा, क्योंकि हो सकता है कि आप उसमें कंफ्यूज हो जाओ कि सेल्फ सेल्फ लिखा था तो ये क्यों ऐसे हुआ, है ना। मैं इसलिए अलग कर दे रहा हूँ सबको। अब यहाँ पे मुझको क्या करना है, मुझे अब यहाँ पे कॉन्कैटिनेशन देना, मतलब मुझे प्रिंट करना है, तो प्रिंट कर देता हूँ। क्या प्रिंट कर दूँ, इसके अंदर मैं प्रिंट कर देता हूँ हेलो एवरीवन, ठीक, माय नेम इज़। उसके बाद फिर मैं यहाँ कॉन्कैटिनेशन में प्लस दूंगा और प्लस में ए बी सी, ठीक, ए बी सी डॉट नेम। यही हुआ ना, यही हुआ ना, मैंने एक Function बनाया ए बी सी का और वहाँ उसको जो नेम है वो नेम मैंने ले लिया। नेम कौन सा लिया, ये वाला, जो कि मुझको शरद ऑब्जेक्ट से मिलेगा, ठीक। अब मैं एंटर कर देता हूँ, नीचे आ जाता हूँ। अब वापस आ जाओ आप क्लास के नीचे, ठीक है, एक पी वन, उसके अंदर मैं क्या करूँ, पर्सन, मेरा क्लास, क्लास के अंदर मैं क्या करूँगा, दो वेरिएबल पास करता हूँ, एक कर देता हूँ शरद और दूसरा वेरिएबल पास कर देता हूँ थर्टी सिक्स, सेम, बिल्कुल सेम, ठीक। अब मैं क्या करूँ यहाँ पे, P one dot my function, क्या आंसर आएगा, बिल्कुल सेम आंसर आएगा, hello everyone my name is Sharad. क्यों आएगा, क्योंकि हमने कुछ चेंज किया ही नहीं। देखो हमने केवल नाम चेंज किया, अल्फ़ाबेट्स चेंज किया, कुछ नहीं, बाकी ऑब्जेक्ट्स पूरे वैसे ही हैं, ठीक है। आप समझ गए क्या मैं बोलना चाह रहा हूँ। बेसिकली यही होता है इसमें, ऐसा कोई भी बिल्ट इन Function नहीं है कि आप कुछ भी दो, आप कुछ भी दो, उसको जो समझना है वो समझ लेगा, ठीक। जैसे मैंने यहाँ मीनिंगलेस दिया, बिल्कुल मीनिंगलेस वर्ड दिया ए बी सी, लेकिन वो समझ गया, ठीक है। अब मान लो कि आपको इस ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज़ को चेंज करना है, मॉडिफाई करना है, तो आप कैसे मॉडिफाई करोगे? जैसे कि ये जो एज है, ये एज हो गई मेरी थर्टी सिक्स, मैंने दे तो दिया उसको, लेकिन अब मुझको इसको चेंज करना है, तो मैं कैसे चेंज करूँगा? तो मैं यहाँ आ जाता हूँ नीचे, एक नया बना लेते हैं और इस पर लिख देता हूँ मैं हाउ हाउ टू मॉडिफाई, ठीक है, how to modify object properties. मैं आजकल गलतियाँ बहुत कर रहा हूँ, इसलिए मैं एक एक चीज़ों को स्पेलिंग मिस्टेक बहुत कर रहा हूँ एक्चुअली, तो मैं एक एक चीज़ों को ना ध्यान से लिख रहा हूँ, ठीक है। अब जैसे मुझको यहाँ पे ना एज चेंज करनी है तो मैं कैसे करूँगा, मैं फिर से पूरा लिखता हूँ ताकि आपकी फिर से प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है। पर्सन, ओके, अब नीचे आ जाओ, एक काम करते हैं, इसको हटा देते हैं। मैं नहीं चाहता कि आप भी देख देख के बोलो, अब मैं इसको ऊपर कर देता हूँ। अब मैं चाह रहा हूँ कि अब आप स्टार्टिंग से देखो, अब स्टार्टिंग से बताओ क्या क्या होता है, खुद को एनालाइज करो, ठीक है। हमने एक क्लास ले लिया, अब एक डिफाइन कर लेते हैं, क्या कर लें, I N I T, okay, ये आ गया हमारे पास। हम ये पास वास सबको हटा देते हैं यहाँ से, सेल्फ को सेल्फ रहने देते हैं, ठीक है। अब आप समझ तो गए हो, इसको एज इट इज़ रहने देते हैं। यहाँ कॉमा नेम फिर एज, indentation पे आ जाओ, यहाँ पे क्या देना है आपको, self dot name is equal to name, ठीक है। उसके बाद फिर self dot age is equal to age, ठीक है, ये क्लियर हो गया। उसके बाद फिर से एक मैं एक Function डिफाइन करता हूँ, नीचे आ जाता हूँ, एक डिफाइन करता हूँ माई Function, है ना, माई एफ यू एन सी, और माई Function के अंदर मैं क्या नाम दे दूँ, मैं एक नाम दे देता हूँ सेल्फ, ओके। यहाँ पे ले लो कोलन। अब मुझको प्रिंट करना है कॉन्कैटिनेशन के रूप में, तो मैं यहाँ क्या कर दूँ, हेलो नहीं, hello everyone my name is, concatenation दे दो, प्लस इसके अंदर क्या पास करा दूँ, सेल्फ, और उसके अंदर नेम, ठीक है, क्योंकि मुझको नेम लिखना है। अब मैं यहाँ क्या बोल रहा हूँ उसको कि मुझे एज को चेंज करना है, ठीक है। तो पहले तो मैं इसमें वैल्यू पास करा लूँगा, P one is equal to person, मेरी क्लास हो गई, और क्लास के अंदर दोनों जो ऑब्जेक्ट्स हैं उसकी वैल्यू हो गई, पहले की हो गई शरद और दूसरे की हो गई एज, ओके। अब मुझको ये चेंज करना है क्योंकि देखो मैंने वहाँ सेव तो करवा दिया पी वन पे। अब जब आप पी वन पे कोई चीज़ सेव करवा दोगे, मतलब एक वेरिएबल बना के कुछ सेव करवा दोगे और अपने Function को एग्जीक्यूट करोगे, कोई भी रियल लाइफ प्रोग्राम आप यूज़ करोगे आगे, तो इसके नीचे की कोडिंग तो हम नहीं कर रहे क्योंकि हमारा रियल लाइफ एग्जाम्पल नहीं है। लेकिन कहीं पर भी किसी भी एंडिंग पॉइंट पे आपको ऐसा लगता है कि आपने ये जो वेरिएबल पास किए हैं ना, इसको आपको चेंज करना है, आप क्या करना, यहाँ पे जाना, पी वन लिखना, जो भी आपने जिस पे सेव करवाया हुआ है डॉट करना, और वहाँ पे सिंपल जो भी ऑब्जेक्ट आपने पास कराया ना उसको लिख देना, और वहाँ पे जाके उसकी एज चेंज कर देना। थर्टी सिक्स है, मैं इसको कर देता हूँ मान लो फोर्टी, ठीक है। देखो हो गया चेंज, अब कुछ नहीं करना है। अब आप सिंपल आ जाओ, एक मिनट ये बैक कर देते हैं क्योंकि ये indentation का प्रॉब्लम जाएगा।
इसका ध्यान रखना, देखो जैसे मैंने जो किया, मैंने डिफाइन के नीचे लिखा था, यहाँ पर भले एग्जीक्यूट हो जाएगा लेकिन एरर आता बड़े प्रोग्राम में, इसलिए उसको आप प्रॉपरली इंडेंटेशन का यूज़ करोगे। ओके, ये क्लासेस के अंदर है, ये क्लास के अंदर नहीं है। ये हम एक्सटर्नल इनपुट भी दे सकते हैं एक इनपुट बॉक्स बना के, लेकिन ये क्लास है। ओके, अब पी वन एज हमने फोर्टी कर दी। अब देख लेते हैं कि एज कितनी हुई है। अब केवल आपको एज प्रिंट करनी है, आप कॉन्केटेनेशन में मत जाओ, केवल आपको एज प्रिंट करनी, तो आप क्या करोगे, आप सीधे यहाँ प्रिंट करो। ओके, और प्रिंट करके आप दे दो पी वन और उसकी एज। आप ऐसे लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसमें क्या एज आएगी हम देख लेते हैं। एज आ गई हमारी, देखो फोर्टी आ गई, ठीक है। ऐसे कर सकते हो। इसी के साथ साथ आप डिलीट भी कर सकते हो। मैं, मैं एक मिलाता हूँ और इसको लिखता हूँ डिलीट ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज, फिर से पूरा, ठीक है। क्या होता है यार, आपको एक बात बताता हूँ, जब आप ये क्लास ऑब्जेक्ट पढ़ोगे ना तो आपको आम, आ, मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा, बट जो फैकल्टीज होंगे ना, आपको ऐसी थ्योरी पढ़ाएंगे कि आपको ऑब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट ही बोलना है, वेरिएबल, पैरामीटर, ठीक है, प्रॉपर्टीज, मतलब इतने सारे टर्म, इतने सारे कीवर्ड होते हैं, ऐसा लगता है कि बाप रे हमको तो कुछ समझ में आएगा नहीं। लेकिन ओवरऑल बात यह है कि आपको ये समझना ज़रूरी होता है। मैं मानता हूँ कि जो टर्मिनोलॉजी होती है वो यूज़फुल होती है। मैं, मैं अभी Python करते करते मुझको अराउंड ट्वेल्व ईयर्स हो गए, ठीक है। और प्रॉपर्टीज़, ये जो टर्म्स होते हैं ना, ये रट्टा हो गया है, लेकिन ये ऐसे रट्टा नहीं हुए। ये पहले आपको समझना पड़ेगा कि हम क्या करने वाले हैं, उसके सिंटेक्स को समझो, उसके बाद आपको समय बहुत मिलेगा उसकी टर्मिनोलॉजी को याद करने के लिए, ठीक है। कीवर्ड्स होते हैं, जैसे कि ये सब मैंने जो बोला ना अभी, ये सब डिलीट ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज़, ठीक है। इसमें जब हम, अब ये तो ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टी हो गई, जब मैं इसका एक कमांड यूज़ करूंगा अभी डेल, उसको डिलीट करने के लिए, उस डेल को प्रॉपर्टी नहीं बोलते, उसको ऑब्जेक्ट नहीं बोलते, उसको वेरिएबल नहीं बोलते, उसको बोलते हैं कीवर्ड। <laughs> देखो मैं अभी आपको दिखाऊंगा, ठीक है, उसको कीवर्ड बोलते हैं। मतलब बहुत अजीब सी चीज़ है, कभी-कभी ऐसा लगता है कि अरे यार ये आ, आ, कैसे हो गया है, क्या करना चाहते हैं हम, ऐसा है ना। तो अब देखो, अब इसको आपको डिलीट करना है मान लो, तो अब आपको बहुत मज़ेदार चीज़ दिखाता हूँ, मैं आपको अभी नहीं बताता, मैं आपको आखिरी में बताता हूँ पूरा Function लिखने के बाद। <clears throat> हम फिर से एक क्लास बनाते हैं पर्सन, ठीक, ओके, उसको हम फिर से डिफाइन करते हैं। मैं इसको ऊपर ले आता हूँ, फिर से आपकी प्रैक्टिस करवाता हूँ, ठीक, I N I T, okay. अब यहाँ से बैक हो जाओ, यहाँ से बैक हो जाओ, सेल्फ को सेल्फ रहने देते हैं, यहाँ पे हम नेम पास करा देते हैं और यहाँ पे एज पास करा देते हैं। नीचे आ जाओ, फिर यहाँ क्या लिखोगे आप, self dot name is equal to name, ठीक। फिर नीचे आ जाओ, फिर यहाँ क्या लिखोगे आप, self dot Age is equal to age, क्योंकि हमने सेल्फ इसी को पास कराया। ओके, अब मैं क्या करूँगा, नीचे आ जाता हूँ, एक Function बनाता हूँ my F U N F U N C, my function के नाम से। इसके अंदर क्या पास करा दूँ, सेल्फ या कोई भी नाम पास करा सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक। उसके बाद अब मैं इसको प्रिंट करा देता हूँ, इसके अंदर लिख देता हूँ same hello everyone my name is, छोड़ देते हैं, कॉन्कैटिनेशन यूज़ करते हैं। यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल्फ डॉट नेम, ठीक। अब फिर से वापस आ जाओ, एक वेरिएबल ले लो इज इक्वल टू, यहाँ पे क्या कर दो, क्लास प्लस दोनों वेरिएबल को पास कर दो। पहला वेरिएबल हो गया शरद, दूसरा वेरिएबल हो गया हमारा, सॉरी दूसरी वैल्यू हो गई हमारी थर्टी सिक्स, ठीक। अब आप चाहते हो कि मैं एज को डिलीट कर देता हूँ, क्या चाहते हो आप? चाहते हो मैं एज को डिलीट कर देता हूँ, तो इसको कैसे करेंगे? डी ई एल, ये हो गया हमारा जो मैंने आपको बताया कीवर्ड <laughs> ठीक है, मतलब प्रॉपर्टी अलग है, कीवर्ड अलग है, तो कोई कंफ्यूज मत होना, कुछ नहीं है यार, ये सब ढकोसला है, आप बिल्कुल टेंशन मत लेना, आपको आना चाहिए बस, क्योंकि इंटरव्यू में जब टर्मिनोलॉजी की बात होती है तो आप तो बुक खोल के रट्टा कर लोगे। अगर रट्टा करना होता हमको तो हम यहाँ पे बैठ के ये लाइव सेशन क्यों कर रहे होते, ठीक है। तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आप डेल कीवर्ड बोलो, डेल एट्रीब्यूट बोलो, डेल, डेल वेरिएबल बोलो, कुछ भी बोलो, आपको आना चाहिए, ओवरऑल बात ये है, ठीक है। अब डेल हो गया, उसके बाद अब मैं किसको डेल करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ पी वन जो एज है इसको डेल करना चाहता हूँ, ठीक है। तो अब आप मेरे को बताओ, मैं इसको प्रिंट करता हूँ, चलो प्रिंट, ठीक, किसको प्रिंट करूँ, चलो इसको रुक जाते हैं अभी। आप ये एज को मैं हटाना चाहता हूँ यहाँ से, तो क्या ये एग्जीक्यूट होगा? आपको लगता है एग्जीक्यूट होगा? तो यस, ये बिल्कुल एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। और लेकिन एक गलती मत करना, ये गलती मैंने बार बार मैं हर प्रोग्राम में आपको बताता हूँ, मैं फिर से वो गलती बता रहा हूँ। इसको चेक करने के लिए लोग क्या करते हैं, print print P one age <laughs> बोलते हैं कि देखो यहाँ पे कोई एरर आया नहीं, तो ये तो एग्जीक्यूट होना चाहिए, तो मेरे भाई ये एग्जीक्यूट क्यों होगा, ये तो एरर आ जाएगा। क्या आ गया, एट्रीब्यूट एरर। क्यों? Person object has no attribute age. हमने यहाँ पे उसको इनिशियलाइज किया था बट हमने यहाँ पे डिलीट भी कर दिया, तो उसके पास तो है ही नहीं कुछ। तो ये गलती मत करना, ओके, ठीक है। आपको सिंपल देखना है, आप यहाँ पे देखो नेम नेम, ठीक, आ रहा है कि नहीं आ रहा? एज तो आएगा ही नहीं, नेम तो आ गया, एज आएगा नहीं क्योंकि एज तो अब है ही नहीं ना अपने पास में, ठीक है। इस तरीके से आप किसी भी ऑब्जेक्ट को डिलीट कर सकते हो डेल कीवर्ड के थ्रू, ठीक है। अब मान लो कि आपको किसी ऑब्जेक्ट को डिलीट करना है, मैंने क्या बोला, आपने डिलीट करना है, ठीक है। तो आप कैसे डिलीट करोगे? एक तो हमने ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी यूज करी है, ठीक, लेकिन आपको किसी ऑब्जेक्ट को डिलीट करना है, क्योंकि देखो जैसे कि P1 है, P1 के अंदर, अ, सेल्फ, अ, P1 name भी है, ये देखो P1 name भी है, P1 as भी है, ठीक है। तो डेल P1 as किया हमने तो एज डिलीट हो गया, डेल P1 name करता तो नेम डिलीट हो जाता, लेकिन मैं चाहता हूं इसी ऑब्जेक्ट को डिलीट कर दूं जिसके अंदर मैंने पास किया हुआ है। तो मैं क्या करूंगा, मैं सिंपल कुछ नहीं, मैं सिंपल क्या करूंगा, मैं एक काम करता हूं, यहाँ फिर से बनाता हूं, एक पूरा बनाता हूं, ओके, ताकि आपको कंफ्यूजन मत हो। और यहाँ लिखता हूँ, अ, how to delete object, not property, ठीक है, ऑब्जेक्ट। हम प्रॉपर्टी की बात नहीं कर रहे हैं, मतलब हम P1 as की बात नहीं कर रहे, P1 name की बात नहीं कर रहे, हम सीधे P1 को डिलीट करने की बात कर रहे हैं। वो पूरी ऑब्जेक्ट को ही हटा देता हूं मैं। तो मैं क्या करूंगा, फिर से मुझको ये चीज़ लिखनी है, तो आप क्या चाहते हो मैं लिखूं या कॉपी पेस्ट कर लूं? मैं चलो कॉपी पेस्ट कर लेता हूं, ठीक है, इस बार, और यहाँ से ले लेता हूँ इसको, क्योंकि आई थिंक अब आप लोग की प्रैक्टिस हो गई होगी, नहीं हुई होगी तो मैं अभी अगले बार मैं फिर वैसे ही करूँगा। आपको लगता है कि आप बोर हो रहे हो तो हो जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मैं चाहता हूँ प्रॉपर प्रैक्टिस होती जाए। अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, मुझे चा-, मैं चाहता हूँ कि मैं ऑब्जेक्ट को डिलीट करूँ, तो मैं यहाँ क्या करूँगा, सिंपल लिखूँगा डेल, डेल कीवर्ड, और यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट मैंने बनाया है ना P1, मैं इसको डिलीट कर दूँगा, बस ख़त्म। इतना ही मुझको करना है। अब मैं यहाँ प्रिंट नहीं कर सकता ना P1 को, मैं चाहता हूँ कि मैं देखूँ कि अरे यार P1 क्या है, तो मैं नहीं कर सकता, ये फिर से प्रॉब्लम वही एरर वाली प्रॉब्लम हो जाएगी। देखो एग्जीक्यूट करते हैं, name error P1 is not defined, क्योंकि अब P1 नहीं है हमारे पास, ठीक है। तो ये हमने ऑब्जेक्ट भी डिलीट कर दिया डेल कीवर्ड के थ्रू, ठीक है। तो ऐसे आप डिलीट करोगे।
अब इसी में मैंने आपको पहले भी बताया था कि पास स्टेटमेंट भी होता है एक, है ना? तो यहाँ लिख देते हैं द पास स्टेटमेंट. ये तो आपको पता भी है पास स्टेटमेंट हम क्यों यूज़ करते हैं। कोई भी Function जो अधूरा छूटा हुआ है या हमको नहीं पता कि आगे हम क्या करने वाले हैं उसमें, और आप एक क्लास को कहीं यूज़ करने के लिए, उसका नाम यूज़ करने के लिए कहीं डिफाइन करना चाहते हो। मान लो मैंने एक क्लास बनाई और इस क्लास का नाम दे देता हूँ पर्सन, ठीक है। लेकिन, लेकिन इस क्लास पे मैं अभी कोई भी वैल्यू, कोई भी Function, कोई भी इनिशियलाइजेशन, कोई भी प्रॉपर्टी, कोई भी एट्रीब्यूट कुछ नहीं डिफाइन करना चाहता। मैं बस आगे के Function पे जाना चाहता हूँ, आगे कुछ और क्लास बनाना चाहता हूँ और उस पर इसको यूज़ करना चाहता हूँ, या कोई और प्रोग्राम बनाना चाहता हूँ उस पर आगे यूज़ करना चाहता हूँ। मैं बाद में इसकी कोडिंग करूँगा। तो मुझे क्या करना है, यहाँ पे सिंपल मैं पास कर दूंगा, सिंपल, ठीक है। तो क्लास Python ये समझ जाएगा कि भाई इसने ऑब्जेक्ट बनाया है लेकिन इसने अभी उसको पास कर दिया, ये आगे की कोडिंग बाद में करेगा। बहुत समझदार होता है Python, ठीक है। तो आप ऐसे स्टेटमेंट दोगे आगे पास करने के लिए, बाद में आप वापस आके यहाँ पे जो कोड आपको लिखना है आप उस कोड को यहाँ पे लिख के एग्जीक्यूट कर लेना, ठीक है। ये जो मैंने आपको बताया ना, ये था पूरा का पूरा हमारा classes and object. और जो भी आप लाइव Function करोगे, real life function, real life program बनाओगे, कुछ भी बनाओगे, इन्हीं के अंदर है जो है, जैसे मैंने पहले भी बताया था आपको, सब कुछ इसी पे है, ठीक। I think अब आपको इजी लगने लगा होगा। इसको फॉलो तो करना पड़ेगा आपको, ये जो सिंटेक्स होते हैं इन सब सिंटेक्स को फॉलो करना पड़ेगा, इसका कोई रास्ता नहीं है, शॉर्टकट नहीं है। शॉर्टकट मिलेगा तो मैं आपको आगे सिखाऊंगा कि Function के अंदर Function को कैसे कॉल करना है। हम कर सकते हैं शॉर्टकट में। मैं चाहूँगा मैं चाहूँ अगर हज़ार लाइन के कोड को मैं दस लाइन पे कर सकता हूँ। ये करते हैं, Python इसीलिए मशहूर है, ठीक है। आप हज़ार लाइन का जो कोड है, हज़ार लाइन के कोड को आप दस लाइन के कोड में एग्जीक्यूट कर सकते हो Python को। बहुत पावरफुल होता है। मैं आपको आगे सब चीज़ें स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा, लेकिन अभी आपको classes और ऑब्जेक्ट को प्रॉपरली समझना है। अगर नहीं समझ में आया होगा ये चैप्टर तो एक बार फिर से थॉरो करना, फिर नहीं आएगा फिर थॉरो करना, फिर नहीं आएगा फिर थॉरो करना। आपको प्रॉपरली समझ में आ ही जाएगा ये, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे हम आगे और भी लाइव एग्जाम्पल लेंगे, तब उसमें भी आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो चलो अब इस चैप्टर को यहाँ रोकता हूँ मैं, ठीक है, क्योंकि इसके आगे मुझको आपको Python इनहेरिटेंस के बारे में बताना है, वो भी एक अलग चैप्टर है थोड़ा सा, तो वो अगर इसमें बताऊंगा तो थोड़ा सा वो मिक्सअप हो जाएगा। वैसे वो इनिशियलाइजेशन Function को ही बिलोंग करता है, ठीक है, लेकिन मैं उसको एक अलग से चैप्टर में बताता हूँ, ओके। तो चलो इसको यहाँ पे रोकते हैं और नेक्स्ट चैप्टर में चलते हैं, ओके।